दिल्ली में आयोजित G20 देशों की बैठक की शानदार सफलता से कॉंग्रेस सहत विपक्षी गठबंधन में शामिल दलों में कितनी बौखला हट है इसका अंदाजा इस बात से लगा जा सकता है कि जिस वक्त नितियश कुमार वैलकम डिनर में पकवानों का लुट्फ उठा रहे थे उसी वक्त उनकी ही पार्टी का विधायक मदंत सहनी G20 की बैठक को टाइम पास बता रहे थे कॉंग्रेस के जेराम रमेश को इस बैठक को देखकर आजादी के पहले देश में हुए अंतराश्टरे सम्मेलन की याद आने लगी तो धफ ठाकरे की पार्टी के नेता संजैर राउत इसे मनोरंजन कारिक्रम बताने लगे राउत ने चार दिन तक दिल्ली बंद किये जाने को नाके बंदी कहते हुए पूछा कि आखिर सरकार किस बात से डर रही है राउत ने दावा किया कि 2024 में मदर अफ डिमोकरसी में बदलाव आएगा सामना में राउत ने लिखा कि हमारे देश में फिलहाल सरकार प्रायोजित मनोरंजन के विभिन्न कारिक्रम चला रही है प्रधान बंतरी नरेंदर मोदी भी लोगों का मनोरंजन अच्छा ही कर रहे है G20 सम्मेलन के उपलक्ष में दिल्ली को सजाया गया 20 देशों के राश्टर प्रमुक दिल्ली पहुँच गए और इस सम्मेलन की मेजबानी भारत को मिली दिल्ली बंद किये जाने पर राउत ने लिखा कि दूसरे देशों के ऐसे सम्मेलनों में मैं जा चुका हूँ वहाँ पर लोगों को कम से कम परिशानी हो इस तरह के समारोह का कारक्रम किया जाता है लेकिन हमारे देश में इस तरह के समारोह अर्थात जनता को परेशानी G20 सम्मेलन में रूस के और चाइना के राश्रोपतियों के नप पहुंचने पर पहले कॉंग्रेस अपना दुखड़ा सुना चुकी है तो संजय राउत भी कॉंग्रेस के सुर में सुर मिलाने रगे राउत ने तंसकस्ते हुए लिखा कि G20 के लिए देश में दिल्ली में 20 देशों की राश्रप्रमुख आए उसमें अमेरिका के जो बाइडेन चाइना के और राश्या के राश्रप्रमुख नहीं पहुंचे इसलिए समारोह थोड़ा फीका पड़ गया राउत ने लिखा कि दिल्ली की गरीबी कुवेवस्था जुगियां दिखाई न दे इसलिए ऐसे कई हिस्सों को रंगीन पर्दों से ढख दिया गया इस दरिद्रता को सरकार बीते आठ से नौ वर्षों में खत्म करने में नाकाम रही इसलिए इसे ढख कर रखने की नौबत आई राउत ने लिखा कि दिल्ली में विदेशी महमान बहुत हैं लेकिन माहौल नेरस है संसद के विशेश सत्र पर राउत में लिखा कि निमंतरन आया है लेकिन ये निमंतरन विवाह, यग्योपवीत संसकार और किसी की जैनती पुनिति थी या किसी और चीज़ का है मुदी सरकार की मन में आया इसलिए उन्होंने सत्र का समारोह आयोजित किया बनिमंतरन दे दिया उन्होंने कहा कि भूसा भरे हुए लोगों को कुर्सियों पर बैठाया गया और दो चार लोग ही सरकार चला रहे हैं राश्च्र बेरोजगार भूखा है उसके चिंता कौन करेगा देश में सिर्फ कसरत बाजी और मनुरंजन के कारक्रम चल रहे हैं शिवसेना यूबीटी के नेता ने जी ट्वेंटी सम्मिलन में देश का नाम भारत इस्तिमाल किये जाने पर भी हमला बोला उन्होंने लिखा कि सम्मिधान द्वारा स्विकृत नाम से डरने वाली सरकार हमने पहली बार देखी है मूदी सरकार ने जान बूच कर इंडिया का नाम बदल कर रिपबलिक ऑफ भारत रख दिया जी ट्वेंटी नामक मनुरंजक कारकम के लिए उन्होंने प्रेजिडेंट आफ रिपबलिक ऑफ भारत नाम से निमंतरन पत्र शपवा दिये संजराउत ने लिखा कि इंडिया के प्रदान मंतरी के रूप में नहरू से लेकर मूदी तक सभी लोग दुनिया भर में घुमें और इंडिया के नाम के प्रति मूदी सरकार के मन में इतना कूट-कूट कर द्वेश भरा है इस पर आश्चर यह होता है पिर रिपोर्ट वीज़ इंडिया हवा निकाल कर रख दी शेशी थरूर ने G20 शिखर सम्मेलन में सर्व सम्मती से घोशना पत्र को स्वीकार किये जाने पर अमिताभ कांत की तारीफ की उन्होंने कहा कि G20 शिखर सम्मेलन में रूस यूकरेन युद्ध पर प्रमुख मत्भेदों को दूर करते हुए सर्व सम्मती से घोशना पत्र स्वीकार किये जाने के बाद भारत ने एक बड़ी जीत हासिल की ये देश के लिए गर्व की बात है एक रात पहले की कठिन समझोता वारता ने भारत को ये सफलता दिला दी जिसके लिए पियम मोदी की टीम G20 ध्यक्षता मिलने के बाद से ही दिन रात पर इश्रम कर रही थी शुकरवार शाम तक यूकरेन मुद्दे को लेकर दिल्ली घोशना पत्र पर आम सहमती का मामला अटका हुआ था ये खत्रा भी मंड़ा रहा था कि क्या शिकर सम्मेलन से एक जुट बयान जारी हो पाएगा लेकिन इसके बाद भारतिय टीम ने चाइना, रूस और पश्चिमी देशों के प्रतिनिदियों के साथ फिर से वारता का दौर शुरू किया उसमें भारत को ब्राजील, दक्षन अफरिका और इंडोनेशिया का पूरा सहयोग मिला इन प्रयासों से भारत को यूकरेन मसले पर तयार अनुच्छेद को लेकर चाइना को सहमत करने में कामिया भी मिल गई बाद में यूरोपिय देशों ने भी इस पैरे में लिखी बातों से सहमती जता दी थी G20 के भारतिये शेरपा अमिताब कांत ने भी इस बात की पुष्टी की थी कि आम सहमती बनाने में ब्राजिल, दक्षन अफरिका और इंडोनेशिया ने पूरा सहयोग किया उन्होंने कहा कि नई दिल्ली घोशना पत्र पर सदस्य देशों के से 200 घंटे तक चर्चा हुई रूस और चाइना के साथ अलग से लंबी बात्चीत हुई जिसके बाद शुक्रवार रात को अंतिम मसौदे पर सहमती बनी इसी बात्चीत को आधार बनाकर कॉंग्रेस सांसद शशी थरूर ने एकसपर भारतिये शेरपा मिताब कांत को बधाई दी उन्होंने कहा ऐसा लगता है कि जब आपने आईएस का विकल्प चुना तो आईएफस ने एक प्रतिष्ठित राजनेक खो दिया उन्होंने उसे भारत के लिए गर्व का पल बताया जीट्वेंटी सम्मेलन में जितने भी देश सामिल होते हैं वह अपने देश की तरफ से एक शेरपा न्यूक्त करते हैं सदस्य देशों के शेरपा G20 सम्मेलन के दोरान अपने अपने देश को प्रदर्शित करते हैं और इस सम्मेलन में वह अपने निताओं की मदद तो करते ही हैं साथ ही उनका काम अपने देश की नीतिकत फैसले से वे सभी सदस्यों को अवगत कराना भी है मतलब ये कि शेरपा का पद किसी राजदूत के बराबर होता है शेरपा की न्यूकती सदस्य देशों की सरकार करती है भारत ने अपना शेरपा अमिताब कांत को बनाया शिकर सम्मेलन के पहले ही दिन दूसरे सतर की शुरवात में पिये मोदी ने विदिशी महमानों को संबोधित करते हुए कहा था कि नई दिल्ली G20 डेकलेरेशन पर सहमती बनी है इसके बाद मोदी ने कहा था कि मैं चाहता हूँ केस डेकलेरेशन को एडॉप्ट कर लिया जाए कुछी देर बाद मोदी ने घोशना कर दी कि दिल्ली डेकलेरेशन को मनजूर कर लिया गया है भारत की अध्यक्ष्टा में हो रहे शिकर सम्मेलन में ये एक बड़ी जीत थी जी ट्वेंटी समिट में नहीं आकर शी चिन पिंक ने जुक होया उसकी भरपाई कर पाना आसान नहीं होगा जी ट्वेंटी समिट के दौरान भारत ने चाइना के बेल्ट ए रूड इनिशिटिव का तोड़ निकाल कर चाइना को तगड़ा जटका दे दिया चीन अब तक रूड ही बनाता रह गया और भारत ने रेलोड जहाज से यूरप पहुँचने का रास्ता खोज निकाला इतना ही नहीं जी ट्वेंटी समिट खत्म होते ही भारत ने चाइना को एक और तगड़ा जटका दे दिया शिखर समिलन खत्म होने के कुछ मिनिट बाद भारत ने चाइना को एक बड़ा संदेश दिया भारत लड़ाक के नियुमा में दुनिया की सबसे उँचे लड़ा को हवाईक शित्र का निर्मान करेगा इस परियोचना का शिलान्यास रक्षा मंत्री राजना सिंग 12 सितंबर 2023 को जमु कश्मीर के देवक बिर्ज से करेंगे एल एसी पर चाइना से लगातार चल रही तनतनी के बीच रक्षा मंत्राले के इस फैसले को काफी एहम माना जा रहा है बॉर्डर रोड और्गनाईजेशन यानि बी आरो की ओर से पूर्वी लदाक में काफी महत्वपूर्ण नियुमा बेल्ट में एक नए एयर फिल्ड के निर्मान में कुल 218 करोड रुपए की लागत आएगी चाइना को सीमा पर कड़ी टकर देने के लिहासे इस एयर फिल्ड को काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है इससे पहले राजुनाच सिंग ने सोशेल मीडिया साइट एक्स पर कहा नई दिल्ली में एतिहासिक G20 शिखर सम्मेलन सफालता पूर्वक संपन हो गया प्रधानमंत्री के दूरदर्शी नितरतों में भारत की अध्यक्षता ने विश्व पटल पर अपनी अमिट छाप छोड़ी है नई दिल्ली में G20 शिखर सम्मेलन के दौरान बनी सहमती वैश्विक विश्वास की कमी को पूरा करने और वैश्विक विश्वास आत्म विश्वास पैदा करने में एतिहासिक मील का पत्थर है उन्होंने आगी कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्वगुरू और विश्वबंधु दोनों ही के रूप में भारत की शक्ति को सफलता पूर्वक प्रदर्शित किया पूर्वी लद्दा के नियुमा एडवांस्ट लैंडिंग ड्राउंड का इस्तिमाल तीन साल पहले से किया जा रहा है चाइना से सीमा पर जारी तनाव के बीच इसे सैनिकों और सामगरी के परिवहन के लिए इस्तिमाल किया गया साल 2020 में गलवान में भारत और चाइना की सेनाओं के बीच हुई जड़ब के बाद दोनों देशों के बीच तनाव अभी भी जारी है जी ट्वेंटी की बैठक और डिनर पार्टी के बाद बिहार की सियासी हलचल काफी बढ़ गई है डिनर पार्टी के दोरान लंबे अरसे के बाद पियम नरेंदर मोदी और बिहार के मुक्यमंतरी नितिश कुमार के बीच हुई मुलाकात शुरवात में नितिश कुमार पियम मोदी के सामने जहिपते हुए नजर आए लेकिन जब पीएम मोदी ने उनकी मुलाकात अमेरिकी प्रेजिरन जो बाइडेन से करवाई तब नितिश कुमार मुस्कुराते दिखे दिल्ली में हुई इस मुलाकात की बाद बिहार में अटकलों का दौर शुरू हो गया जन सुराज अभियान के प्रमुक प्रशंत किशोर ने तो बड़ी ही बविश्यवानी करड़ा ली उन्होंने कहा कि बिहार में आगामी दोनों चुनाव आज की जो विवस्ता है उस तरज पर नहीं होंगे दिल्ली में G20 की बैठक के दौरान राष्टरपती ने देश के तमाम मुख्यमंत्रियों को डिनर पर बुलावा भेजा था जिसमें कॉंग्रेस के कुछ मुख्यमंत्री शामिल नहीं हुए थे लेकिन इस डिनर में नितीश कुमार शामिल हुए और इसके बाद से सियासी हलचल तेज है माना जा रहा है कि बैठक के दौरान जिस तरह से नालंदा विश्विद्याले को बैकड़ॉंड में रखकर विदेशी महमानों को प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने दिखाया उसने नालंदा विश्विद्याले की पहचान देश विदेश में और बढ़ा दी और इससे बिहार के पहचान भी काफी बढ़ गई है वहीं डिनर के दौरान प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने नीतीश कुमार की मुलाकात अमेरिका की राष्टपती से भी कराई जिससे नीतीश कुमार बेहद उत्साहिद दिखे इसी मुलाकात में डिनर में शामिल होने के बीच प्रशांत किशोर ने एक भविश शिवानी कर दी और कहा कि अगामी दोनों चुनाव कब होंगे ये नहीं पता लेकिन बिहार में जो आज की विवस्था है उस तरज पर नहीं होंगे प्रशांत किशोर ने कहा कि कौन सा नेता या दल किधर भागेगा ये कोई नहीं कह सकता आज जो विवस्था है जिसमें साथ दल एक हो रहे हैं अगले चुनाव से पहले आप देखेंगे इसमें बड़ा परिवर्तन आएगा इसकी जलक आपको दिख भी रही होगी प्रशांत किशोर ने कहा महागट बंधन को 2015 में हमने बनवाया था तो मैं जानता हूँ कि इसको बनाने में क्या समस्या है और इसे चलाने में क्या परिशानी आती है कितना समय और प्रियास करना पड़ता है 2015 में तीन दलों का जो महागट बंधन था उसे मैंने ही बनवाया था आज साथ दलों का महागट बंधन है प्रशानत किशोर ने कहा कि 2015 में जो महागट बंधन बना था उसमें लालू और नितीश कुमार कितनी बार मिले थे नितीश कुमार ने महागट बंधन क्यों बनवाया इसको समझने की जरूरत है मुझे दिली में मिले थे जहां उन्होंने मुझे खुद महागट बंधन बनाने और उसमें शामिल होने को कहा बहराल नितीश कुमार ने मुलाकात के बाद जो बयान दिया उससे किसी तरह का निशकर्श निकालना अभी बहुत जल्दबाजी होगा लेकिन डिनर में नितीश कुमार के शामिल होने और इस दोरान प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी और बिहार के मुझे मंतरी नितीश कुमार की मुलाकात को लेकर सियासी हल चल बेहत तेज हो गई है यूरोप दोरे पर गए राहुल गांधी ने ब्रिसल्स में चाइना के बेल्ड एंड रोड इनिशिटिव की तारीफ की और भारत को विकलपहीन बता दिया इसका जब जी समिट के दौरान उन्हें मिल गया चाइना के सपनों पर कैसे पानी फेरा गया ब्रिसल्स के बाद पैरिस पहुंचे राहुल गांधी को इस सबसे कोई फरक नहीं पड़ा और वहां भी भारत के खिलाफ प्रॉपगेंडा फैलाना जारी रखा उन्होंने पैरिस में इंडिया बनाम भारत नाम बिवाद और हिंदुत्व जैसे मुद्दो पर बात कि और कहा कि जो लोग किसी चीज़ का नाम बदलना चाहते हैं वे इतिहास को नकारने की कोशश कर रहे हैं अब लोगों को ये नहीं पता कि राहुल गांधी ने कितना इतिहास पड़ रखा है लेकिन उन्होंने कहा तो मान लेने में कोई हर्स नहीं है राहुल ने कहा कि हमारे सम्विधान में इंडिया को भारत को राज्यों के एक संग के रूप में परिभाशित किया गया है भारत इन राज्यों से मिलकर इंडिया या भारत बना है सबसे एहम बात ये कि इन राजियों में शामल सभी लोगों की आवाज सुनी जाती है और किसी भी आवाज को कुछलाया डराया नहीं जाता राहुल गांधी यही नहीं रुके उन्होंने आगे बढ़कर दावा कर दिया वे गीता से लेकर उपनिशद तक और कई सारे हिंदू गरंथ पढ़ चुके हैं राहुल गांधी ने कहा मैंने गीता पढ़ी है उपनिशद पढ़ा है कई अन्य हिंदू किताबें पढ़ी हैं लेकिन भारती जनता पार्टी जो करती है उसमें कुछ भी हिंदू वादी नहीं इंडिया यानी भारत राज्यों का एक संख है जो लोग किसी चीज का नाम बदलना चाहते हैं वे मूल रूप से इतिहास को नाकारने की कोशश कर रही हैं छात्रों को संबोधित करते हुए राहूल ने कहा मैंने इस बारे में बात की कि कैसे इंडिया भारत अपने सभी लोग स्कूल आफ इंटरनेशनल अफेर्स के छात्रों और टीचर इस से चर्चा कर रही थे इस बात शीत के अध्यक्षता प्रतिष्ठित राजनितिक विग्यानिक और सेंटर आफ इंटरनेशनल स्टडीज के निदेशक प्रोफेसर क्रिस्टोफ जाफरलोट ने की और अरंचा गुंजालेज ने इसका संचालन किया इससे पहले कॉंग्रेस सांसद ने किंदर सरकार पर जी टूंटी शिकर सम्मेलन के दोरान लोगों को छिपाने का आरोप लगाया उन्होंने सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया और कहा भारत सरकार हमारे लोगों औ जानवरों को छिपा रही है हमारे महमानों के सामने भारत की सचाइच छिपाने की कोई ज़रूरत नहीं महाराश्रो के डेपिटी सीम देवेद रफट नवीस ने एक बंद लिफाफा दिल्ली भेजा है जिसके बाद महाराश्रो में सियासी गहमा गहमी बढ़ गई है असल में NCP में फूट और एकनार शिंदे और अजीद पवार के साथ सरकार के स्थिर होने के बाद भारतिय जनता पार्टी ने आगामे लोकसभा और विधान सभाच चुनाव की तयारी शुरू कर दी है बीजेपी ने इंटर्नल सर्वे कराया है और उसके आधार पर रिपोर्ट तयार की गई है इससे बीजेपी के कई सांसदों और विधायकों की चिंता बढ़ गई है आगामे लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी ऐसे दो तीन सर्वे और कराने जा रही है अगर खराब प्रदर्शन करने वाले विधायक सांसद नहीं सुधरे तो इस बात की पूरी संभावना है कि उनका टिकेट कट जाएगा गरवारे कलब में बीजेपी विधान सभा विधायकों, विधान परिशत सदस्यों, लोकसभा सांसदों, राज्यसभा सांसदों की रीजन वार बैठक हुई सुबह से शुरू हुआ बैठकों का दौर देरवरात तक जारी रहा बैठक में राश्ट्रियसा संगठन मंतरी शिवप्रकाश, उपमुख्य मंतरी देवेंदर फड़नवीस, प्रदेश अध्यक्ष चंदर शिखर बावन कुले उपस सित्थे इस मौके पर सभी विधायकों और सांसदों को एक सील बंद लिफाफा दिया गया उनसे इसे खोलने को कहा गया इस लिफाफे में सांसदों, विधायकों की उनके क्षित्र में लुक प्रियता, सोशल मेडिया पर उनकी सक्रियता, उनकी और से किये गए विकासकारिये, प्रचार आधी की जानकारी थी सरवे में 50 से कम अंक पाने वाले विधायकों सांसदों को प्रदर्शन में सुधार लाने का निर्देश दिया गया 50 से अधिक अंक पाने वाले जन प्रतनिधियों को अधिक सक्रिय रहने को कहा गया 60 से अधिक अंक पाने वाले सांसदों और विधायकों को अपना प्रदर्शन बरकरार रखने की सलाह दी गई राज्य में BJP के कुल 23 लोग सभा सांसद है 5 से 7 सांसदों का प्रदर्शन बहुत खराब है मतदाता और स्थानिय अधिकारी सांसदों के कामकाद से नाखुश है विधान सभाक 105 विधायकों में से 25 से 30 विधायकों के प्रदर्शन से मतदाता नाखुश है और उन्हें अधिक सक्रिय रहने का निर्देश दिया गया है पिल रिपोर्ट, नीज अफ इंडिया पिल रहने का नाखुश है